नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। DSSSB में बहुत बड़ी भर्ती आई है। जो बच्चे टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं, ट्वेल्थ पास हैं, उनके लिए एक बेहतरीन मौका है। इसमें टाइपिंग भी आपको या तो इंग्लिश करनी है या तो हिंदी करनी है, दोनों की जरूरत नहीं है। तो ट्वेल्थ पास वाले बच्चे किसी कारणवश अगर आप E M R S J S A का पेपर आपका अच्छा ना हुआ हो, चाहे कोई भी जो नहीं आपका पेपर अच्छा हुआ, आप DSSSB में एक बार हाथ आजमा सकते हैं। सिलेबस आपका हूबहू थोड़ा सा मिलता जुलता है, थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके इंक्रीज यहां पर किए गए हैं। सबसे बड़ी बात जो आप लोग पूछ रहे थे, एक बहुत बड़ा सवाल है इस भर्ती को लेकर, इस भर्ती में कि क्या दिल्ली से बाहर, क्योंकि ये दिल्ली की वैकेंसी है, क्या दिल्ली से बाहर जो भी बच्चे हैं, मतलब किसी और राज्य के जो बच्चे हैं, क्या उन्हें जो रिजर्वेशन है, एज का रिलैक्सेशन है, वो दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा? इस सवाल पर भी हम आएंगे। और सबसे बड़ी बात कि कौन-कौन इस फॉर्म को फिल कर सकता है, कौन-कौन एलिजिबल है, उस पे बारे पर भी मैं आप सभी को बताऊंगा। तो सबसे पहले यहां पर देखिए, junior assistant, lower division clerk और स्टेनो, तीनों की भर्ती आई है। इसका एज, सिलेबस, पैटर्न इस पर आपको बता दिया गया है, सिलेबस क्या है, पैटर्न। लेकिन उसके आगे मैं थोड़ा सा आपको छोटी सा जानकारी मैं दे देता हूं कि कौन-कौन से लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे। ये ध्यान रखिएगा कि ये जो जूनियर असिस्टेंट का पद है, पद के बारे में आपको आलोक सर ने बता दिया है कि कितने पद आए हैं, ये ध्यान रखिए कितने पद आपके आए हैं, इनके बारे में डिटेल आपको अच्छे खासे पद हैं और ठीक ठाक वैकेंसी है। अगर आप प्रयास करोगे तो जाहिर सी बात है इसमें आपको जॉब लग जाएगी। तो यहां बोला है कि जूनियर असिस्टेंट में आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। तो आप देख रहे हो जनरल के 788, ओबीसी के 500 पद, टोटल 1672 पद है यहां पर। ट्वेल्थ पास मांगा है आपसे किसी भी बोर्ड से, और स्पीड मांगा है टाइपिंग का 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट। दोनों में से कोई एक करना है, कोई दोनों नहीं करना है, एक टाइपिंग आपको करनी है, ये ध्यान रखिए। सैलरी भी आपकी ठीक ठाक है जो होनी चाहिए एक सी लेवल की। और सबसे बड़ी बात, ये आपकी दिल्ली की जॉब है। एज आपका ध्यान रखिएगा, एज को लेकर बहुत दिक्कत है, 18 से 27 ही है। लेकिन किसको किसको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा वो मैं अभी आपको बता रहा हूं। तो ये आप जूनियर असिस्टेंट के लिए देख लिए कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। अगर मैं स्टेनोग्राफर की बात करूं तो स्टेनोग्राफर की पद देखो 57 यहां है, 34 ओबीसी, टोटल आपको एक पोस्ट है। और भी हैं कई सारे जूनियर स्टेनोग्राफर हैं, कई सारे विभागों में आपके निकले हैं। मैं जनरल में बात कर रहा हूं, बस क्वालिफिकेशन की कि स्टेनोग्राफर है तो उसकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए और जूनियर असिस्टेंट है तो उनकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। तो देखिए स्टेनोग्राफर के लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए इसमें भी आपको ट्वेल्थ पास चाहिए, ठीक है। उसके बाद से from the recognise university under the ten plus two system. Speed आपकी जो होनी चाहिए स्टेनो की वो 80 वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, हर जगह माना जाता है। और 40 वर्ड पर मिनट में आपको क्या होना चाहिए, टाइपिंग, टाइपराइटिंग इन इंग्लिश होनी चाहिए, ठीक है। 80 वर्ड पर मिनट में आपकी शॉर्ट हैंड और 35 word per minute typewriting in Hindi. मतलब अगर इंग्लिश का स्टेनो बनना है तो इंग्लिश के स्टेनो के लिए 80 वर्ड तो चाहिए ही स्टेनो की स्पीड, लेकिन जो टाइप करोगे बाद में मैटर तो उसका 40 वर्ड पर मिनट के स्पीड से आपको टाइप करना है वो पूरा लेटर। अगर हिंदी का स्टेनो है तो 80 का स्टेनो उसको भी चाहिए, प्लस जो टाइपिंग है वो 35 वर्ड पर मिनट हिंदी की टाइपिंग लेगा। ये बात ध्यान रखिएगा। इनकी सैलरी थोड़ा जूनियर असिस्टेंट से ठीक है, यहां पर देख लीजिए बेसिक आपका यहां से स्टार्ट होता है। इसमें भी एज अट्ठाईस, अट्ठारह से 27 है। मैक्सिमम जितने भी पोस्ट आए हैं 18 से 27 है। एक जूनियर स्टेनोग्राफर है उसकी 18 से 30 है शायद, ठीक है। ये बात ध्यान रखिए। अगर हम बात करें यहीं पर आपके कि एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, एग्जाम का पैटर्न तो अभी तो पता चल गया कौन कौन भर पाएगा, जिनकी एज 18 से 27 होगी, ठीक है, और जो ट्वेल्थ पास होंगे, जिनको टाइपिंग आती होगी। एक पहला जो टायर एग्जाम होगा उसके बाद से आपकी टाइपिंग होगी दूसरा टायर में। तो पहले टायर एग्जाम में general awareness, GS, reasoning, maths और यहां पर हिंदी लैंग्वेज, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्यूटर। कंप्यूटर में बोला है computer, internet, social media, office automation, मतलब पहले से बता दिया, बाकी चीजों का जल्दी सिलेबस देता नहीं है। तो इसके 25 क्वेश्चन है, बाकी 35, 35, 35 सबके क्वेश्चन है। तो ये ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर भी आ रहा है, आपको बहुत अच्छे लेवल का पेपर होगा, दिल्ली का है और दिल्ली में ही आपको पोस्टिंग मिलेगी। तो जिनको भी दिल्ली में पोस्टिंग करना है, जॉब करनी है, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। टीम Pariksha Plus के द्वारा इसका बैच निकाला गया है और अभी ऑफर में है। आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करके या live dot Pariksha plus dot O R G website पर जाकर आप बैच को परचेस कर सकते हैं। अब हम बात करें कि जो एज रिलैक्सेशन की बात की गई है उस पर हम आते हैं। तो जो एज रिलैक्सेशन की बात की गई है एस सी एस टी को ये 5 साल का मिलेगा, ओबीसी को 3 साल का मिलेगा और फिजिकल हैंडीकैप जो पीडब्ल्यू आपके एक तरह फिजिकली डिसेबल होते हैं उनके लिए यहां पर हैंडीकैप वो दिया गया है कि कितना एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अब सबसे बड़ा सवाल आप लोग पूछ रहे हैं कि क्या सर हम उत्तर प्रदेश से हैं, बिहार से हैं, राजस्थान से हैं, हम ओबीसी में अपने में आते हैं तो क्या हम हमें ये 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा?
तो बच्चा आपको खासकर ओबीसी कैंडिडेट को जो यहां पर ध्यान दीजिए, यहां पर बोला है कि only OBC Delhi candidate notified by government of NCT of Delhi letter order इतना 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 वही वैलिड है। बाकी ओबीसी आउटसाइड जो आपके आउटसाइड है candidate will be treated as a unreserved candidate, ठीक है, वो यूआर की कैटेगरी में आएंगे। समझ में आई बात? तो जो बंदे ओबीसी अपने अपने स्टेट में आते हो वो इस DSSSB में आप जनरल काउंट होगे, ओबीसी का रिलैक्सेशन आपको नहीं मिलेगा। हाँ, अब बात करते हैं एससी एसटी के। तो एससी एसटी का कास्ट जो सर्टिफिकेट है, जो सेंट्रल वाला जिसके पास है, इनका सेंट्रल का ही बनता ही है, तो एससी और एसटी को इसका रिजर्वेशन का फायदा मिलेगा, क्योंकि इनके पास सेंट्रल का जो सर्टिफिकेट होता है इसके थ्रू ये आपके कहीं ना कहीं यहां पर एज रिलैक्सेशन का जो है फायदा, और जो फिजिकली डिसेबल बंदे हैं उनका भी, क्योंकि उनका भी आपका गवर्नमेंट वाला जो सर्टिफिकेट होता है सेंट्रल वाला, वो आपका मायने रहेगा, वो यहां पर फायदा ले पाएंगे। लेकिन ओबीसी कैंडिडेट जो दिल्ली के बाहर के हैं वो एज ए जनरल काउंट होंगे, ठीक है। तो मेरी बात सभी को समझ में आ गई। तो जिन्हें भी भाई कोर्स परचेस करना है आप यहां से जाओगे वेबसाइट पर हमारे, ठीक है, यहां पर वेबसाइट पर जाइएगा, live dot Pariksha plus O R G लिखिएगा, live dot Pariksha plus dot O R G. जब जैसे ही आप लिखेंगे आपकी वेबसाइट यहां पर आएगी, इसे ओपन करेंगे और DSSSB का कोर्स आपको यहां पर दिखेगा। कोर्सेस में जब जाएंगे आप तो कोर्सेस में जाने के बाद यहां देखिए DSSSB और ये और से बैचेस हैं कई सारे, तो यहां पे आपको कहीं ना कहीं DSSSB का बैच दिखेगा, जेल वार्डन का बैच है, उसके बाद से यूपी ट्रिपल एस सी यहां बिहार का है, और हाँ इसी में आप देखिएगा जाके DSSSB का बैच जो है, चलिए तो यहां आप DSSSB के बैच से जाके देखिए, जे DSSSB पहले ही है, इस पे आप क्लिक करेंगे, जूनियर असिस्टेंट, स्टेनो और LDC, live recorded class, study material, sectional test, strategy और कोर्स आपके एग्जाम तक वैलिड रहेगा। किसी प्रकार की कोई समस्या होने पर, आप सभी को यह दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा है, चलिए यहां पर ध्यान दीजिए, किसी प्रकार की कोई समस्या होने पर आप इन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आपको कोई समस्या है तो आप nine four five triple zero six double zero seven और इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर कॉल कर लीजिए। अभी इसका जो प्राइस है वो सिक्स नाइन नाइन है, छह सौ निन्यानवे में आपको मिल रहा है, ऑफर प्राइस है, ये ध्यान रखिएगा, पाँच सौ अट्ठासी प्लस जीएसटी। तो जिन्हें भी जुड़ना है, क्लासेस इसकी स्टार्ट कर दी गई हैं, सभी कुछ बहुत अच्छे से कराया जाएगा। जितने बच्चे EMRS के साथ जुड़े थे, आपने देखा कि जो जो पेपर में पढ़ाया गया था, जितना कोर्स में पढ़ाया गया, वैसे ही क्वेश्चन आपके आए थे। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। कोई आपकी क्वेरी हो तो आप कमेंट में जरूर बताइएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।